एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है भारत और अमेरिका के हवाले से।
यूएस और इंडिया ने बहुत ही इंपॉर्टेंट agreement साइन किए हाल ही में।
और अब एक बड़ी खबर आपको बता दें, भारत और अमेरिका के बीच सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई agreement पर समझौता हो गया है।
मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा स्टेप है। मैं हैरान हो गया हूँ, मैं हैरान हो गया हूँ कि ऐसा स्टेप इन्होंने लिया।
अमरीकी डीओडी डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस और इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है, इन्होंने एक सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अरेंजमेंट के नाम से एक agreement साइन किया आज।
USA और बाकी जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, चाहे उसमें आप Canada, UK, various countries count कर लीजिए, ये देश बहुत ही खुश हैं कि पीएम modi फाइनली पुतिन से गले मिलने के बाद ज़ेलेंस्की से मिलने गए हैं यूक्रेन में।
सो, आज अमेरिका ने बेसिकली वो सारी चीज़ें जो हैं वो इंडिया के साथ कर दी हैं जो इंडिया चाहता था। देखिए, अब आप यही समझ लें कि modi साहब भी एक नॉन नेटो पार्टनर है।
देखिए, सीधी सादी बात यह है कि इन्होंने ये किया क्यों, जो इन्होंने किया इस पर वाज़ेह है क्यों किया। It's very obvious why they did it, है ना।
So Pakistan have to be very careful.
ये देखिए एक बहुत ही क्रिटिकल agreement है जिससे इंडिया और यूएस दोनों एक दूसरे की जो नेशनल सिक्योरिटी है और जो डिफेंस है इसको सपोर्ट कर सकते हैं मुश्किल समय में।
दुनिया इस वक्त हैरान कुन है, हैरानगी है उनको कि इंडिया अब आ गया है।
सो, आज अगर आप देखें तो इंडिया को एक बहुत बड़ी मजीद फेवर दे दी गई है। इंडिया का डिफेंस इंतहाई सिक्योर है। चाइनीज जहां मर्जी इंडिया पे हमला करें, इंडिया वहां पे खड़े होके अमरीकियों को कहो हमारी मदद को पहुंचो तो अमरीकी आएंगे। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है भारत और अमेरिका के हवाले से कि भारत और अमेरिका ने चार मिलिट्री फाउंडेशन agreement साइन किए हैं और इन चार बेसिक मिलिट्री agreement साइन करने के बाद इस वक्त इंडिया जो है वो एक जो अमेरिका की जो इंडो पैसिफिक कमांड है उसका समझें इंडिया जो है वो हिस्सा बन गया और, और इंडो पैसिफिक कमांड का एक पूरा डिफेंस नेटवर्क है। ये अगर मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि ये जो agreement है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये बेसिकली अमरीकी डीओडी डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस और इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है, इन्होंने एक सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अरेंजमेंट के नाम से एक agreement साइन किया आज। अमेरिका के इस वक्त भारत के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, वो अमेरिका के अंदर मौजूद हैं और ये जो पिक्चर है ये उन्हीं की है जो वहाँ पे उनको अमेरिकन वेलकम कर रहे हैं। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर modi यूक्रेन में बैठे हैं ये देखें रिवॉर्ड, अमेरिकन आपको पता है, मैंने आपको कहा था कि अमेरिकन बहुत सारी चीज़ें रोक के बैठे हुए हैं, जो वो चाहते हैं कि इंडिया हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा कोऑपरेट करे ताकि हम वो सारी की सारी चीज़ें इंडिया के साथ शेयर करें। अब अमेरिका और इंडिया क्या कह रहे हैं, ये agreement है क्या, ये अब अगले कुछ मिनट्स में मैं आपको इसके हवाले से बताऊंगा, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या होंगी, इंडिया किस एडवांटेज पोजीशन में आ गया। देखें ये जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और डीओडी का जो agreement है, ये एक बायलैटरल agreement है लेकिन नॉन बाइंडिंग है। ठीक है जी, बायलैटरल agreement है लेकिन नॉन बाइंडिंग है सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अरेंजमेंट के दरमियान। ये जो है जिसे आप ये कह लें कि SOSA कहा जा सकता है, सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अरेंजमेंट जो है, ये इंडिया और अमेरिका के लोगों ने ये साइन किया है, निचले लेवल के लोगों ने, एडिशनल सेक्रेटरी लेवल पे जो लोग हैं उन्होंने ये साइन किया है, और अमेरिका के भी एक डीजी एक्विजिशन है उन्होंने साइन किया है। अब इंडिया और जो अमेरिका है एक दूसरे को जिसे कहते हैं ना सपोर्ट देंगे, प्रायोरिटी सपोर्ट देंगे फॉर गुड्स एंड सर्विसेज, जिसकी वजह से दोनों मुल्कों का डिफेंस मजबूत हो सकता है। अगर कहीं पे अमेरिका को कोई चीज़ चाहिए ऐसी जो उनके डिफेंस के लिए ज़रूरी है, और कहीं पे इंडिया को कुछ ऐसा चाहिए जो इंडिया के डिफेंस के लिए ज़रूरी है, तो अमेरिका ये प्रोवाइड करेगा। इस agreement और अरेंजमेंट के बाद दोनों मुल्क जो हैं वो एक दूसरे के जो इंडस्ट्रियल रिसोर्सेज हैं उन्हें एक्वायर कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि दोनों मुल्क जो हैं एक दूसरे की जो सप्लाई चेन है उसको डिस्टर्ब नहीं होने देंगे, और दोनों मुल्क एक दूसरे की जो नेशनल सिक्योरिटी नीड्स हैं वो पूरी करेंगे। सो, जहां पे in case somewhere in the Indian Ocean, somewhere in the Pacific Ocean Indians को कोई चीज़ चाहिए तो अमेरिकन फौज जो नज़दीक तरीन होगी वो उनको प्रोवाइड करेगी। इसी तरह इसी स्पेस के अंदर अमेरिकन्स को कोई चीज़ चाहिए तो इंडिया उनको वो चीज़ें वहां पे सप्लाई
ये देखिए एक बहुत ही क्रिटिकल agreement है जिससे इंडिया और यूएस दोनों एक दूसरे की जो नेशनल सिक्योरिटी है और जो डिफेंस है इसको सपोर्ट कर सकते हैं मुश्किल समय में। और USA ने देखिए जो ये SOSA agreement है बहुत ही ज़्यादा कम कंट्रीज के साथ साइन किया है। टोटल बस 18 देश हैं जिनके साथ USA ने ये agreement साइन किया है। आप नोट करना, पाकिस्तान आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा। बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ कंट्रीज है जैसे कि Australia, Canada, Denmark, Estonia, Italy, Japan, Latvia, Lithuania. ये बाय द वे ये जो देश है ना, लतविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया, ये तीन देश बिल्कुल रशियन बॉर्डर के आपको करीब मिलेंगे। इधर यहाँ पे आप देख पाओगे ये एशिया का मैप, ये हमारा प्यारा Bharat, और इधर यहाँ पे है एस्टोनिया, लटविया, लिथुआनिया। इन तीनों कंट्रीज को यहाँ पे डालने का रीजन यही है, इनके साथ SOSA agreement साइन करने का मेन रीजन यही है कि SOSA के अंदर देखिए USA ना बहुत ज़्यादा अर्जेंट बेसिस पर डिफेंस के लिए, एक कंट्री के नेशनल डिफेंस के लिए जो भी आइटम्स, जो भी गुड्स, जो भी सर्विसेज चाहिए वो फास्ट बेसिस पर ब्यूरोक्रेसी वगैरह सबको पीछे रख के बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रैक तरीके से भेज सकता है इन देशों को। हालांकि मुझे ये बोलना पड़ेगा, SOSA नॉन बाइंडिंग है। SOSA में ऐसा नहीं है कि यूएस बंधा हुआ है एक agreement के अंडर कि उनको बहुत ज़्यादा तेज़ी से ये सब चीज़ें डिलीवर करनी ही है एक कंट्री के नेशनल डिफेंस के लिए। मगर एटलीस्ट मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि जब Bharat क्राइसिस में होगा, मान लो, एक भगवान ना करे पर मान लो कि कल को चाइना अटैक करता है इंडिया को, ये आप लिटरली कहोगे एक क्राइसिस का टाइम है, चाइना अग्रेशन कर रहा है, सडनली हमको बहुत सारा डिफेंस हार्डवेयर चाहिए, डिफेंस इक्विपमेंट चाहिए, हमें अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर चाहिए, हमें जैवलिन मिसाइल चाहिए, हमें बहुत कुछ चाहिए USA से ताकि चाइना की फोर्सेस को हम रोक पाए। सरप्राइज अटैक है चाइना का। उस पर्टिकुलर केस में अगर आप मान के चलो, हम बात करते हैं बोइंग से, लॉकहीड मार्टिन से कि दीजिए सप्लाईज अपनी, हमें अपने देश को बचाना है। अब वो लोग जवाब दे, अरे देखिए हमारे पास तो बहुत सारे ऑर्डर्स आ रखे हैं दुनिया भर में, आपको पता ही है हमारा डिफेंस हार्डवेयर बहुत पॉपुलर है, अभी फिलीपींस ने कुछ मंगा रखा है, जापान के कुछ ऑर्डर हैं, आपका नंबर अभी अब कैसे करें हम पूरा। यहीं पर आता है SOSA. SOSA इंश्योर करेगा कि क्राइसिस के टाइम में यूएस जल्दी जल्दी जो भी सप्लाईज है ये इंडिया को प्रोवाइड करवाए और यूएस गवर्नमेंट खुद हेल्प करेगी अमेरिकन कंपनीज की कि जो भी इंडिया को चाहिए, चाहे सर्विस हो चाहे आइटम्स हो, कुछ भी हो, ये इंडिया को रेडिली मिलता रहे। और याद रखिएगा, डिफेंस के मामले में यूएस पर हम बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। हमारा जो तेजस फाइटर जेट है, मान लो कल को चाइना से वॉर स्टार्ट हो गई, ऑब्वियसली तेजस फाइटर जेट्स की जो मैन्युफैक्चरिंग है ये बहुत ज़्यादा हाई स्पीड से स्टार्ट हो जाएगी। हम कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी और बहुत सारे जो फाइटर जेट्स हैं ये तैयार हो जाए, क्योंकि हमको पता नहीं है ये वॉर कब तक चलेगी। रशिया यूक्रेन की वॉर आप अगर देखो तो ढाई साल से चल रही है। उस केस में हम क्या करेंगे, तो SOSA agreement के अंडर जो इंजन हम यूज करते हैं तेजस फाइटर जेट के लिए, वो भी स्पीड से बहुत तेजी से इंडिया को प्रोवाइड किया जाएगा। और दूसरा जो यहाँ पे agreement है, रेसिप्रोकल डिफेंस प्रोक्योरमेंट agreement. ये agreement देखिए SOSA को बना देता है बाइंडिंग। जैसे मैंने आपको बताया था SOSA बाइंडिंग नहीं है, मगर आर डी पर हम साइन कर लेते हैं यूएस के साथ, तो यहाँ पर एक बाइंडिंग ऑब्लिगेशन आ जाती है अमेरिकन कंपनीज पर कि एक बार को इंडिया के साथ चाहे जॉइंट प्रोडक्शन ओपन करो, सोर्सिंग करो, लार्ज स्केल पर कुछ भी करो, इंडिया को डिफेंस हार्डवेयर मुश्किल के समय मिलना ही चाहिए।